हलो फ्रेंड वेलकम टु जजबा अनलाइन स्टेडी क्लासे दोस्तो आपका स्वागत है आपके अपने चाइनल जजबा अनलाइन स्टेडी क्लासे में दोस्तो आज से हमारा गुरूब डी और एंटी पिसी का सिलेवस चल रहा है दोस्तो यह हम आपको 10 से 15 दिनों में सुला अपरेल को रेल दिवस ता है डश से शुला अपरेल को रेल्व सप्ताह मनाया जाता है तो याद रखेगा भारतिये रेलवे पर इंचा रेलवे स्टेशन सीमली गुरह है जो शमुंद्र से 32 सठ फीट है अर्थात 990.08 मेटर उच्छा है यह रेलवे एस्टेशन दक्षिन पूर्व रेलवे के वाल्टेयर मंडल के कुट टावा लास और किरांडूल रेलवे खंड में है दोस्तों यह याद कर लिजेगा इसमें तोर तोर के आप से प्रस्ण पुछ सकता है कि सबसे उचा रेलवे एस्टेशन कौन सा है तो दोस्तों इंडिया का सबसे उचा रेलवे स्टेशन है जो सिमली गुरा है जो समंदर तल से इसकी उचाई भी पूछ सकता है 3268 फीट या मी रेल्वे का काल का सिमला खंड है जिस पर 173 सुरंग है दोस्तों पहले कुछ कंसेप्ट हम लोग देखेंगे उसके पाद 10 कोश्चन इस पर अधारीत हम लोग देखेंगे चले तो दोस्तों यह क्या गरा है भारती रेल्वे में अधिक्तम रेल्वे सुरंग वाला रेल्वे खंड उत्तर रेल्वे का काल का सिमला खंड है जिस पर 113 सुरंग है तो यह कौन सारा रेल्वे खंड है काल का सिमला खंड रेल्वे का काल का सिमला खंड इसको याद कल दीजेगा दोस्तों थोस्तों भारतियो रेल भारतिय रेल वे त्रीतय श्रतिय श्रेणी 1975 में समापत कर दिए। कर दिए यह ऐसे कोश्चन पुछेक। डॉसे की भारतिय रेलवेडित हैंente में समाप्त कर दिए तो 1974 में समाप्त कर दिए नेक्स तथे जो है दोस्तो भारतिये बारत के दो राज्य मेगालए और सिक्की में कोई रियल्वे मार्घ नहीं है याद रखिये कोन से राज्य में मार्ग नहीं है नेक्स्ट कोश्चन दोस्तों भारत के सबसे उत्तर में इस्थित रेलवे इस्टेशन जम्मुत तवी है और सबसे दक्षिन में कन्याक मारी दोस्तों सबसे उत्तर में है हमारा जम्मुत तवी और सबसे दक्षिन में है कन्याक मारी रेलवे इस्टेशन याद रखिएगा सबसे लंबा रेल्बे याड मुखल सराय का सबसे लंबा रेल्बे-yard जो है मुगल सराई का रेल्बे-yard नेक्स्ट कोशन दोस्तो पांच से बारोग औश तक के बच्चों को आधाठ टिकट लगता है जबकि साथ वर्स या उससे अधिक उम्र के बरिष्ट नागरी को किराये में पुरुष को 40 परसेंट तथा महिलाओं को 50 परसेंट छूट मिलती है भारतीय रेलवे किराये में कुल 30 परकार के छूट की विवस्ता है यह सब कोशन पूछ सकता है आप से भारतीय रेलवे में मेट्रू रेलवे कुलकत्ता तथा कुलकत्ता रेलवे एस्टेशन के बाद नई दिली रेलवे एस्टेशन पर देश के पहली बार विदूत से चलाई जाने वाली स्वचालित सिर्या लगाई गए है दोस्तों यह कोशन पुछेगा आप से पक्का भारती रेलबे मेट्र रेलबे कुलकत्ता तो था कुलकत्ता रेलबे एस्टेशन के बाद नई दिली रेलबे एस्टेशन परदेश के पहली बार विद्धूत से चलाई जाने वाले स्वचालित सिर्या लगाई गई है इसका उद घाटन 20-30 अक्टूबर 1995 को हुआ था बैंगलोर भारत में रेलबे संग्राले नई दिली और मैसूर में है तथा वनार्ची यां चेनाई में प्रस्तावित है यानि कि अभी ततकाल में जो हमारा भारती रेलबे संग्राले कहा है नई दिली और मैसूर में है लेकिन प्रस्तावित किया गया है चेनाई और वनार्ची के सदस्रेंस सब्दह अधिक आमदने होती है भारती रैलवे में सबसे अधिक व्याय कर्मचारीयों के ब्यक्तन के भुक्तान के रूप में होता है प्रेंद ज्यादा पैसद ज्यानत है छले दोस्तों देख लेते हैं 10 question कौन कौन से है भारत का सबसे लंबा railroad platform कहा है दोस्तों भारत का सबसे लंबा प्लेड़ों ने करने நे कौने देखें दोस्तों दूसरा ओर रहे है भारतीय रेल्वे एकड कब पारित हुआ दोस्तों भारतिये एक कब परीत हुआ यह हमारा अठारे सा नेक्स्ट दिखेत दोस्तों रेल्वे बजट को समानने बजट से कब अलग कर दिया गया यहां ऑध यहां東24 नीयस 22 रहेस चुरस नहीं 24 में रेलवे बजट्स के समांने बजटर से अलग पर दिया गया है दोस्तो चले ज़ए दोस्तो चाल नमर देखें भारत में भारत में प्रथम रेल्वे गारी कॉप चलाई गई थी दोस्तो भारत में प्रथम रेल्वे गारी कॉप चलाई गई थी यह आप सभी को पताई होगा अठाइसा तीरपन में नेक्ट कोचन देखिए दोस्तो पांच नमबर भारत में सरपथम रेलबे लाइन किसके सासन काल में बिछाई गए दोस्तो आप ही पहले इसको बताईएगा उसके बात हम बताएगा या आप लोग अपने मन में बता दीजेगा इसको भारत में सरपथम रेलबे लाइन किसके सासन काल में बिछाई गए थी दोस्तो यहां तो हमारा एंसर हो जाएगा लाड डला हो जी अप्सान एक नेक्स्ट कोचन दोस्तो देखिए भारत का सबसे बड़ा रेलबे याड कहां है आसंसो, मुगल सराय, जमालपूर या सोनपूर तो दोस्तो यहां हमारा सबसे लंबा रेलवे याड़ यहां मुगल सराय में है नेक्स देखें दोस्तो भारतीय रेल का एसिया में कौन सा अस्थान है भारतीय रेलवे का एसिया में कौन सा अस्थान है दोस्तो प्रथम, दीतियत, तितय और चतुर्त, दोस्तों, ACM में हमारा भारतिय रेल जो है दूसरे अस्therाण पे हैं, next द्रेंगों दोस्तों, भारतिय रेल का विच्थो में कौन सा अस् 통 खान है? अगर 200 में अस्थान पुछे तो हमारा चतुर्थ होगा और एसीया में पुछेगा तो दुईतिय होगा इतना बड़ा हमारा रेलवे है भारत में रेल जौन की संख्या ता ठाट है और डीजन की संख्या क्सा कितनी है अब और रेलवे जोन और कितना है यंद्यों और रेलवे डिभी जोन हमारा है शुला है और डिभीजन जो है 66 याद रखेजिए बहुत स्टिंपोर्टीं क्वार्ट्ष को भारती रेलवे की 150 वर्सघाठ पर भूलो गाड को सुभांकर के के रूप में किसके द्वारा जारी किया गया था दोस्तों यह उनिस सब पचासवी और सगाठ में भूलो गार्ड का सुभांकर के रूप में किसके द्वारा जारी किया गया था दोस्तों यह आप लोग बताईए है तिया हमारा परधान मंत्री के द्वारा जारी किया गया था कि प्रधान मंत्री होगा हमारे अंसाद जो ना इंद मुद्य है ओके दोस्तों आज है हमारा मॉस्ट इपॉर्टन कोशन राइस का नेक्ट वीडियो हम कर लाएंगे और डेली बैट डेली आपको एंटीप से और गूप डी कहीं कोशन देत रहेंगे इसके लिए आपको हमारा एक काम करना पड़ेगा इस चैनल को सब्सक्राइब किजिए और इस वीडियो को लाइक किजिए और अपने दोस्तों के पास शेयर किजिए ताकि हम आपको अच्छे से कम्प्लेट कोर्स करा सके थैंक्यू फर वाचिंग